जय श्री कृष्णा, श्री लक्ष्मी नारायण भगवान विष्णु की जय। भक्तों, कार्तिक का पवित्र महीना प्रारंभ हो गया है और इस महीने में दान, तप, यज्ञ, पूजा पाठ का बहुत ज़्यादा महत्व बताया गया है। इस महीने में आप पूजा पाठ, जप, तप, दीप, दान करके भगवान विष्णु और भगवान कृष्ण का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। कार्तिक मास में जो व्यक्ति भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की उपासना करता है उसकी सभी इच्छाएं पूर्ण होती हैं। साथ ही कार्तिक मास में कार्तिक महात्म्य व्रत कथा का पाठ जरूर करना चाहिए। और आज से हमारे चैनल पर कार्तिक महात्म्य की कथा हर दिन सुनाई जाएगी। आपसे अनुरोध है कि आप पहले अध्याय से लेकर अंतिम अध्याय तक विधि पूर्वक कथा सुने, कार्तिक महात्म्य का महत्व जाने। तो आइए कार्तिक महात्म्य व्रत का पहला अध्याय शुरू करते हैं। कार्तिक मास का शास्त्रों में विशेष महत्व बताया गया है। इस महीने में जो व्यक्ति भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी की उपासना करता है उसकी सारी इच्छाएं पूर्ण होती हैं। साथ ही कार्तिक मास में कार्तिक महात्म्य व्रत कथा का पाठ करना जरूरी होता है। तो आइए सुनते हैं कार्तिक महात्म्य व्रत कथा का पहला अध्याय। श्री सूत जी बोले, जब देवर्षि नारद श्री कृष्ण चंद्र जी से मंत्रणा करके चले गए तब हर्ष से गदगद होकर सत्यभामा ने अपने पर श्री कृष्ण जी से कहा, हे स्वामिन, मैं धन्य हूँ, मेरा सफल जीवन धन्य है। मैं आपको कृतकृत्य समझती हूँ। मेरे जन्मदाता व माता पिता भी धन्य हैं, क्योंकि उन्होंने ही निसंदेह त्रैलोक सुंदरी मुझ सत्यभामा को जन्म दिया है। इस सुंदरता का ही प्रभाव है कि आपकी सोलह हजार स्त्रियों के रहते हुए मैं आपको विशेष प्रिय हूँ। केवल इसीलिए मैंने कल्प वृक्ष के साथ आदि पुरुष आपको विधि पूर्वक संकल्प करके नारद के लिए उस समय समर्पित कर दिया था। जब संसार के लोग कल्प वृक्ष नाम तक नहीं जानते थे, वही कल्प वृक्ष उस समय मेरे आंगन में लगा हुआ है। हे मधुसूदन, तीनों लोकों के स्वामी भगवान लक्ष्मीपति की मैं अतिशय प्रियतमा हूँ, इसलिए मैं आपसे कुछ पूछने की इच्छा रखती हूँ। यदि आप चाहते हैं तो मेरे प्रश्न का उत्तर विस्तार पूर्वक मुझसे करिए, जिससे सुनकर मैं अपना कल्याण करूँ। हे प्रभु, मुझे वो उपाय बताइए जिससे कल्प पर्यंत भी मेरा एवं आपका वियोग कदापि न हो। श्री सूत जी ने कहा, इस प्रकार अपनी प्रियतमा सत्यभामा की बातें सुनकर श्री कृष्ण जी मंद मंद मुस्काने लगे। सत्यभामा का हाथ अपने हाथ में लेकर हास परिहास के साथ कल्प वृक्ष के नीचे पहुंचे और उस स्थान सब सेवकों को हटा दिया। सत्यभामा की ओर देखकर हंसे और साथ ही पूछा कि क्या वो उपाय सुनोगी? सत्यभामा भगवान के इस अनुराग को देखकर संतुष्ट और पुलकित हो गई। तब श्री कृष्णचंद्र जी ने सत्यभामा को देखकर गदगद हो गए। श्री भगवान ने कहा, हे देवी, वास्तव में इन सोलह हजार स्त्रियों के रहते हुए भी तुम मुझे प्राण के तुल्य प्यारी हो।
तुम्हारे लिए तुम्हारी कल्प वृक्ष वाली जिद देखने के लिए देवताओं के साथ इंद्र से भी लड़ गया था। हे प्यारी, जो तुम पूछना चाहती हो वो बड़ी ही अद्भुत बात है। तुम्हें मैं जो किसी को ना देने वाली बहुमूल्य वस्तु भी दे सकता हूँ वो दे देता हूँ, ना करने वाला काम भी करता हूँ, छिपाने वाली बात भी कह देता हूँ, तो फिर मुझसे पूछने की आवश्यकता ही क्यों थी? तुम्हारे मन में जो प्रश्न है वो पूछो, मैं कहूँगा। सत्यभामा ने कहा सत्यभामा ने कहा, हे नाथ, मैंने पूर्व जन्म में कौन सा दान, व्रत अथवा तपस्या की थी जिसके प्रभाव से मैं संसार में पैदा होकर भी संसार की बाधाओं से मुक्त हूँ और आपकी अर्धांगिनी हूँ, सर्वदा गरुड़ पर सवारी करती हूँ। आपके साथ इंद्रलोक देवताओं के यहाँ आपके जाने पर मैं आपके साथ जाती हूँ। यही मैं पूछती हूँ कि मैंने उस जन्म में कौन सा शुभ कर्म किया है, पूर्व जन्म में मैं कौन थी, मेरा कैसा स्वभाव था और मैं किसकी पुत्र थी पुत्री थी। श्री कृष्ण चंद्र जी ने कहा, हे प्रिय, तुम सावधान होकर सुनो, मैं तुम्हारे पूर्व जन्म की कथा सुनाता हूँ। उस जन्म में तुमने जिस पवित्र व्रत को किया था सो बतलाता हूँ। जबकि सतयुग का अंत हो रहा था, उस समय मायापुरी के एक अग्निगोत्र वाला देव शर्मा नामक ब्राह्मण निवास करता था। वो समस्त वेदों और वेदांगों में परांगत, अतिथि पूजक, अग्निहोत्री तथा सूर्य नारायण का व्रत करता था। सर्वदा सूर्यदेव की उपासना करने के कारण वह दूसरे सूर्य की भांति ही दैदीप्यमान था। उसको वृद्धावस्था में गुणवती नाम की एक कन्या उत्पन्न हुई। देव शर्मा ने उस पुत्री के अतिरिक्त कोई संतान नहीं थी। उसने अपनी पुत्री का विवाह अपने एक शिष्य चंद्र के साथ कर दिया। पुत्र विहीन देव शर्मा अपने शिष्य चंद्र को अपने पुत्र के समान मानते थे और जितेंद्रिय चंद्र भी देव शर्मा को अपने पिता के समान समझता था। एक दिन चंद्र और देव शर्मा दोनों कुश और समिधा लाने के लिए वन में गए और इधर इधर उधर घूमते घूमते हिमालय के समीप एक उपवन में पहुंच गए। तब उन्होंने एक विकराल राक्षस को अपनी ओर आते हुए देखा। उससे उसे देखकर ये दोनों भय से व्याकुल हो गए, शरीर के अंग शिथिल हो गए और वे भागने में असमर्थ हो गए। यम स्वरूप उस राक्षस ने उन दोनों को मार डाला। हमारे गणों ने उस क्षेत्र के प्रभाव और उन दोनों के धार्मिक स्वभाव के कारण उन दोनों को वैकुंठ धाम पहुंचाया। जीवन भर उन दोनों ने जो सूर्य देव का आराधना किया था, उसी से मैं उन पर बहुत प्रसन्न था। हे प्रिय, शैव सूर्योपासक, गणेश के पूजक, वैष्णव और शक्ति के पूजक, जैसे वर्षा के पानी पानी समुद्र में गिरता है, उसी के भांत सब अंत में मेरे ही समीप आते हैं। अकेला मैं ही नाम और क्रिया के भेद से पांच रूपों में विभक्त हूँ। जैसे किसी का नाम देवदत्त है, वहीं देवदत्त किसी का बाप है, किसी का पुत्र है, किसी का भाई है और किसी का भतीजा है, लेकिन वास्तव में यह देवदत्त एक ही है। अस्तु सूर्य के समान तेजस्वी और दोनों मेरे वैकुंठ में आकर रहने लगे। विमान पर यात्रा करते थे, उनका मेरे समान रूप था, वहीं वह मेरे समीप रहते थे और उनके शरीर में दिव्य चंदन लगा रहता था।
प्रिय भक्तों, ये कार्तिक महात्म्य का पहला अध्याय था। इसके आगे की कथा दूसरे अध्याय में सुनने को मिलेगी। ऐसी मान्यता है कि कार्तिक मास में भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी का पूजन करने से व्यक्ति के जीवन में सुख समृद्धि आती है। साथ ही इस महीने में गंगा स्नान का विशेष महत्व है। बता दें कि कार्तिक मास का आरंभ 17 अक्टूबर शाम में चार बजकर छप्पन मिनट पर कार्तिक कृष्ण प्रतिपदा तिथि लग जाने से आरंभ हो गया है, जबकि उदया तिथि के अनुसार 18 अक्टूबर से कार्तिक मास का आरंभ माना है, माना गया है। कार्तिक मास का समापन कार्तिक पूर्णिमा के साथ 15 नवंबर को होगा। कार्तिक मास के नियम का पालन, साथ ही कार्तिक मास में जप तप और पूजा पाठ करने से व्यक्ति को जो धन धान की प्राप्ति होती है, इसके अलावा भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी की कृपा भी मिलती है। कार्तिक मास में दीपदान करने का भी विशेष महत्व है। शास्त्रों में बताया गया है कि कार्तिक मास में किसी पवित्र नदी, पोखर, तालाब आदि के पास जाकर घी का दीपदान करना चाहिए। ऐसा करने से व्यक्ति को पुण्य मिलता है। कार्तिक मास में तुलसी पूजन का भी विशेष महत्व है। शास्त्रों के अनुसार इस महीने में रोजाना सुबह शाम तुलसी में घी का दीपक जला दीपक जलाना चाहिए। साथ ही इस महीने में तुलसी का सेवन करना भी शुभ माना जाता है। आज के वीडियो में हमने कार्तिक महात्म्य के पहले अध्याय की कथा सुनी और दूसरे दिन यानी कि कल कार्तिक महात्म्य का हम दूसरा अध्याय सुनेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।